So hello guys welcome to my YouTube channel I am Harsh और आज की इस वीडियो में हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं बहुत ही कमाल के प्रोडक्ट को। सो, अगर आप एक यूट्यूबर हो अगर आप एक गेमर हो या फिर अगर आपको आर जी बी लाइट्स पसंद है तो इस वीडियो को एंड तक देखना क्योंकि आज मेरे पास है काफ़ी कमाल का प्रोडक्ट। सो फाइनली गाइस ये रहा वो प्रोडक्ट जिसका हम आज अनबॉक्सिंग करेंगे और हम रिव्यू करेंगे और देखेंगे इसको प्रैक्टिकली यूज़ करके ये जो एलईडी लाइट है ये किस तरह से वर्क करती है। तो इसकी प्राइसिंग वगैरह सारी डिटेल आपको इस वीडियो में मिलेगी, तो इस वीडियो को जो है एंड तक देखना। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो फाइनली गाइस ये रहा हमारा प्रोडक्ट इसके अंदर है हमारी LED BRICK LIGHT. सो चलिए फटाफट से हम इसको ओपन कर लेते हैं और मैंने इसको अमेज़ोन से ऑर्डर किया था। सो गाइस यहाँ पर इस प्रोडक्ट की जो है लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। इसमें हमें कुछ बिल्स वगैरह मिलते हैं और यूज़र मैनुअल तो कुछ भी नहीं मिलता, जस्ट हमारा जो प्रोडक्ट है जो हमने ऑर्डर किया था वो मिलता है। अब ये प्रोडक्ट किसके लिए बेटर है? जो यूट्यूबर्स है, जो गेमर्स है, उनके लिए ये प्रोडक्ट सबसे बढ़िया है और ये सबसे चीपेस्ट एलईडी लाइट है जिसको आप अपने सेटअप में लगा सकते हो। और ये 50 वोट की होती है। बेसिकली ये एक एलईडी BRICK LIGHT है जो कि मल्टीपल्स कलर्स में अवेलेबल होती है। इसके साथ में हमें एक remote भी मिलता है जो कि हमें मल्टीपल ऑप्शंस देता है। अगर हम किसी सिंगल कलर पे स्विच करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। इसके अंदर काफ़ी सारे तीन चार मोड है जो कि इस वीडियो में मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। ओवरऑल अगर मैं इसकी बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो इसकी बिल्ड क्वालिटी ठीक ठाक ही है, मतलब बढ़िया है। जिस प्राइस रेंज में आपको मिल रहा है उस प्राइस रेंज के हिसाब से इसकी बिल्ड क्वालिटी ठीक ठाक है। और इसका प्राइस आपको 200 से 250 रुपये तक का पड़ेगा। मैंने तो 250 में लिए, अगर कुछ ऑफ़र वगैरह चलता है तो आपको 200 में मिल जाएगी ये। यहाँ पर आप देख सकते हो दो वायर्स दिखती है, तो इस वायर के थ्रू आपको इसको कनेक्ट करना है। सो इसको कनेक्ट करने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि इसका जो remote है उसमें से आपको ये प्लास्टिक जो है ये निकालना पड़ेगा, तभी इसका remote जो है वर्क करेगा। काफ़ी लोग क्या करते हैं इसको निकालते नहीं है और वो सोचते हैं कि हमारा प्रोडक्ट जो है ख़राब है। अब फाइनली मैंने इसके दोनों वायर्स को जो है स्विच के थ्रू कनेक्ट कर दिया है। तो अभी हम remote के थ्रू ऑन वाले बटन पर क्लिक करेंगे। सो यहाँ पर हमारी लाइट जो है ऑन हो चुकी है एंड इसके अंदर मल्टीपल कलर्स है, बहुत सारे कलर्स है और इसके अंदर चार मोड आपको देखने को मिलते हैं। और अगर आप चाहो तो सिंगल कलर पे भी स्विच कर सकते हो, जैसे हमें रेड का ऑप्शन मिलता है, ग्रीन का ऑप्शन मिलता है, ब्लू का ऑप्शन मिलता है एंड हमें वाइट का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर हम चाहे तो इसकी ब्राइटनेस कम ज़्यादा भी कर सकते हैं और चार मोड्स मिलते हैं जो कि हम चेंज कर सकते हैं। सो अभी मैं आपको प्रैक्टिकल करके भी दिखाऊंगा मेरे सेटअप में इसको और हम देखेंगे कि कैसा लगता है।
दोस्तों यहाँ पर इसका एक और एडवांटेज बताने वाला हूँ मैं। अगर आप चाहते हो इस लाइट के थ्रू सिनेमेटिक शॉट लेना जैसे कि मैंने लिया है, तो मैंने यहाँ पे अपना ट्राइपॉड रखा है और इससे मैं सिनेमेटिक शॉट ले रहा हूँ इस लाइट के थ्रू। तो मेरी वीडियो में इम्प्रूवमेंट ज़्यादा दिखते हैं और मेरी वीडियो की जो क्वालिटी है वो भी ज़्यादा इम्प्रूव हो जाती है। तो ये भी इसका एक एडवांटेज है।
सो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इसका एक सैंपल है। तो लाइट्स को मैंने अपनी बैकग्राउंड में लगा दी है। So if you are a YouTuber तो आप इस तरीके से इस लाइट को अपने बैकग्राउंड में लगा सकते हैं। अब यहाँ पर मैं इसके कुछ मोड्स ऑन कर देता हूँ जो कि काफ़ी कमाल के लगते हैं। So here is the remote और इस रिमोट में काफ़ी सारे मोड दिए हुए हैं। तो चलिए अब मैं इसको चेंज करके दिखाता हूँ आपको। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बेसिकली बैकग्राउंड में काफ़ी सारी अलग-अलग आरजीबी लाइट्स के मोड चेंज हो रहे हैं। इस तरीके से ये लाइट वर्क करती है। अगर आपको ये चाहिए तो मैं आपको लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूँगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर देना। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।